नमस्ते दोस्तों, जोहार, मैं अनिमेश सर आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज जो इतिहास का एग्जाम हुआ, हिस्ट्री का एग्जाम, उसका आज हम लोग आंसर की देखने वाले हैं, ठीक है। और आप लोग लास्ट में कमेंट करके बताइएगा आपके 40 में कितने आंसर सही होते हैं, ठीक है। चलिए एक एक करके क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि हड़प्पा किस नदी के किनारे अवस्थित है। तो मैंने बताया था दोस्तों हरा ट्रिक, ह से हड़प्पा, रा से रावी नदी, तो ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू। देख सकते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू में क्या पूछा गया है कि विक्टोरिया टर्मिनल किस स्थापित शैली का उदाहरण है। आप सभी को पता है क्या हो जाएगा दोस्तों, नव गॉथिक शैली से, ठीक है। ये जो ऑप्शन वन है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थ्री। देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या पूछा गया है कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी। मैंने बताया था दोस्तों हरिहर और बुक्का ने मिलकर इसकी स्थापना की थी 1336 में। जो ऑप्शन टू है वह करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर। यहां पर देख सकते हैं दोस्तों महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब लौटे थे, तो 1915 को लौटे थे। ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फाइव। क्या है दोस्तों, महावीर का जन्म कहां हुआ था। तो मैंने बताया था दोस्तों महावीर का जन्म यहां पर एक भी ऑप्शन में देखने को नहीं मिल रहा। कुंडग्राम वैशाली में हुआ था, तो यहां पर कुंडग्राम देखने को नहीं मिला है। फिर भी आप लोग अंदाज में भी अगर करेक्ट करते तो ये थ्री को टिक करके आ जाते, ठीक है, आपको नंबर मिल जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स। देख सकते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है, आयंगर व्यवस्था संबंधित थी। तो आयंगर किससे दोस्तों, विजयनगर साम्राज्य से। ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवन। देख सकते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन में पूछा गया कि संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे। तो जिन्होंने भी इनको मारा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को, वो करेक्ट है, ठीक है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। भारत का राष्ट्रीय गान कौन सा है। बहुत ही इजी क्वेश्चन दोस्तों, हम सब भारत के नागरिक, तो इस क्वेश्चन का आंसर गलत नहीं करना चाहिए था। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों जन गण मन। याद रखिए दोस्तों ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइन। आईन ए अकबरी की रचना किसने की थी। आज ही मैंने सारे इंपॉर्टेंट बुक्स का बता दिया था उनके ऑथर्स। तो आईन ए अकबरी आप सभी को पता है दोस्तों अबुल फजल, ठीक है। और अकबरनामा के भी अबुल फजल ही थे। ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेन। गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन थे। ये तो पॉलिटिकल साइंस में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो राजनीतिक गुरु कौन थे दोस्तों, गोपाल कृष्ण गोखले। ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इलेवन। देख सकते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन में पूछा गया कि अशोक के अभिलेख में कितने प्रकार के प्रांतों का उल्लेख है। तो पांच प्रकार के दोस्तों, ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। भारतीय संविधान संसदीय प्रणाली किस देश से ली गई है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्वेश्चन पूछा गया, तो आप सभी को पता है दोस्तों ब्रिटेन से ली गई थी। संसदीय प्रणाली किससे लिया गया था, ब्रिटेन से। ये ऑप्शन टू है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं दोस्तों, क्या पूछा गया कि फुट डालकर विजय प्राप्त, सुनिए, फुट डालकर विजय प्राप्त करने का कार्य सर्वप्रथम किस राजा ने किया। आप सभी को पता है अजात शत्रु ने किया था। ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे। ये हिस्ट्री के साथ साथ पॉलिटिकल साइंस में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो याद रखिएगा ये ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट होगा, ए ओ ह्यूम, और अठारह में, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन फिफ्टीन।
देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर 15 में क्या पूछा है कि सिंधु घाटी सभ्यता का समाज का स्वरूप कैसा था? तो सिंधु घाटी मातृ देवी की पूजा करते थे, इसलिए ये हो जाएगा मातृसत्तात्मक, ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16, धम्म नीति की शुरुआत किसने की थी? मैंने बताया था दोस्तों धम्म नीति अशोक, ये जो है ऑप्शन फोर है वो करेक्ट हो जाएगा क्योंकि ये बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिए थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 17, देख सकते हो क्वेश्चन नंबर 17 में पूछा गया कि गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण कब हुआ था? 31 मार्च 1911 को किया गया था, तो ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा गेटवे ऑफ इंडिया का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18, जीतल क्या था दोस्तों? तो जीतल एक प्रकार का चांदी का सिक्का था, तो यहाँ चांदी तो नहीं है लेकिन सिक्का है, ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19, देख सकते हो दोस्तों पलासी की लड़ाई कब हुई थी? तो पलासी की लड़ाई दोस्तों आप सभी को पता है सत्रह सौ सत्तावन को, यानी ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख सकते हैं क्या पूछा गया है कि महाभारत की रचना किसने की थी? मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था दोस्तों, महाभारत की रचना किसने की थी? श्री वेदव्यास ने, महर्षि वेदव्यास, यानी ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ये भी मेरा कराया हुआ क्वेश्चन है कि आइन ए अकबरी को कितने भागों में विभाजित किया गया था? आप सभी को पता है दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थ्री, पांच भागों में, आइन अकबरी को पांच भागों में, ठीक है, और अकबरनामा को तीन भागों में मैंने बताया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, विजयनगर की स्थानीय मातृ देवी आप सभी को पता है दोस्तों चंपा देवी नहीं पंपा देवी, याद रखिएगा, जिन्होंने भी पंपा देवी को टिक किया वो सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, दामिन ए को क्या हो जाएगा दोस्तों? दामिन ए को किसके कहा जाता है दोस्तों? आप सभी पता है संथाल परगना को क्षेत्र को दामिन ए को के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, क्या ट्वेंटी फोर में कि भारत में प्रचलित सती प्रथा का उल्लेख किस विदेशी यात्री ने किया था? सती प्रथा का उल्लेख किसने किया था दोस्तों? फ्रांसवा बर्नियर ने, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव में पूछा गया कि बंगाल का विभाजन कब हुआ था? आप सभी को पता है ये बहुत ही इजी क्वेश्चन था उन्नीस सौ पांच, ठीक है, ऑप्शन जो टू है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए ट्वेंटी सिक्स में देखते हैं क्या है, फोर्ट सेंट जॉर्ज की स्थापना कहां हुई थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन फोर मद्रास में दोस्तों, ठीक है, जिन्होंने भी मद्रास टिक किया वो सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, operation polo के द्वारा किस देसी रियासत को भारत संघ का अंग बनाया गया था दोस्तों? हैदराबाद को। किसको? हैदराबाद को। ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए ट्वेंटी एट में देखते हैं दोस्तों क्या पूछा गया है कि भारत का अंतिम वायसराय किन्हें माना जाता है? तो आप सभी को पता है दोस्तों लॉर्ड माउंटबेटन को भारत का अंतिम वायसराय माना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन क्या पूछा गया है कि करो या मरो का नारा, आप सभी को पता है दोस्तों करो या मरो का नारा कौन दिया था? महात्मा गांधी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी, देख सकते हो दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी में क्या पूछा गया कि काला कानून किसे कहा जाता है? मैंने अच्छे से बताया दोस्तों काला कानून किसे कहा जाता था?
रॉलेट एक्ट को। ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। देख सकते हैं क्या पूछा गया है कि भारत आने वाले पहले यूरोपियन कौन थे? वो थे पुर्तगाली, ठीक है। ये जो अंग्रेज वो तो सोलह सौ में आए थे, पुर्तगाली सबसे पहले आए थे, ठीक है। याद रखिएगा ऑप्शन फोर जो है करेक्ट करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं थर्टी टू। देख सकते हैं दोस्तों क्वेश्चन थर्टी टू में क्या पूछा गया है कि मुगल कालीन चित्रकला किसके शासनकाल में चरमोत्कर्ष पर पहुंच गई, मतलब बहुत ऊपर पहुंच गया था दोस्तों। तो ये आप सभी को पता है जहांगीर कला का आता ही ना, जहांगीर कला, तो याद रखिएगा चित्रकला के लिए जहांगीर जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन थर्टी थ्री। देख सकते हैं दोस्तों त्रिपिटक साहित्य, आप सभी को बताया था त्रिरत्न और त्रिपिटक। त्रिपिटक किससे संबंधित है दोस्तों? बौद्ध धर्म से ना। चलिए ऑप्शन जो वन है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, क्वेश्चन थर्टी फोर। कैप्टन हॉकिंस किस मुगल दरबार में आया था? तो आप सभी को बता दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जहांगीर के टाइम में, ठीक है। कैप्टन हॉकिंस किसके बारे में, किसके शासनकाल में आए थे दोस्तों दरबार में? जहांगीर के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं थर्टी फाइव। गांधी एरविन पैक्ट क्या है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव में गांधी एरविन पैक्ट कब हुआ था? तो ये हुआ था दोस्तों ऑप्शन जो थ्री है उन्नीस सौ इकतीस में, ये हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। चलिए थर्टी सिक्स देखते हैं दोस्तों क्या है थर्टी सिक्स में। अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह आप सभी को पता दस मई को स्टार्ट हुआ था मेरठ से। ऑप्शन जो थ्री है वो करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। नयनार संत पूजा करते था, मैंने बताया था वो एक ट्रिक के साथ, नयनार यानी नयन, नयन मीन्स त्रिनेत्र, त्रिनेत्र किसका है दोस्तों? भगवान शिव का, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन वन शिव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन थर्टी एट। दांडी, दांडी आप सभी को पता है दोस्तों कहाँ है? गुजरात, ठीक है। महात्मा गांधी के जन्म भी यही हुआ था ना, गुजरात में। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन। जजिया कर किससे लिया जाता था? मैंने बताया था ना दोस्तों जजिया कर, ठीक है, जिसे अकबर ने समाप्त कर लिया था, वो जिम्मियों से लिया जाता था, ठीक है, यानी गैर मुसलमानों से लिया जाता था। तो यहाँ जिम्मियों की जगह धिम्मियों लिख दिया है, ठीक है, यहाँ पर ऑप्शन जो है गलत है, ठीक है, यहाँ पर जिम्मियों होता, फिर भी अगर इसको टिक करके आए हैं तो करेक्ट हो सकते हैं, ऐसे सबको नंबर मिलना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह दोस्तों चालीस क्वेश्चंस पूछे गए थे। आगे देख सकते हैं लास्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी क्या पूछा गया है कि हाथी गुम्फा अभिलेख किससे संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों राजा खरवेल, यानी ऑप्शन जो फोर है वो करेक्ट हो जाएगा। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपका चालीस में से कितना सही हुआ, ठीक है। जिन्होंने भी थर्टी फाइव प्लस स्कोर किया वो बेस्ट दोस्तों, आप लोग कमेंट बताइएगा कितना का कितना मार्क्स आया, ठीक है। अगर आप लोग नेक्स्ट किस पार्ट का वीडियो चाहते हैं, आपका नेक्स्ट एग्जाम क्या है, आप किसका तैयारी करना चाहते हैं, वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। देखिए क्योंकि अब जो एग्जाम होने वाला है इकोनॉमिक्स का होने वाला है, सोशोलॉजी का होने वाला है, पॉलिटिकल साइंस का होने वाला है, जियोग्राफी का होने वाला है, जिसका डिमांड ज्यादा देखने को मिलेगा नेक्स्ट वीडियो मैं उसी पर बनाऊंगा, ठीक है। आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, ठीक है। तब मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।